नमस्कार, आप देख रहे हैं GoNews India. मैं हूं pankaj pachauri और आज हम बात करेंगे हिंदुस्तान की अर्थव्यवस्था के बारे में। और अर्थव्यवस्था के बारे में सबसे बड़ी बात इस हफ्ते हुई है, वो ये हुई है कि एक तो हिंदुस्तान का जो स्टॉक बाज़ार, share बाज़ार है, वो अपनी सबसे रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया है। जी हाँ, बावन हज़ार से ज़्यादा, और कुल कहें तो बावन हज़ार दो सौ बत्तीस तक पहुंच गया stock market इस हफ्ते में। और Sensex की ऊंचाई को कहा जा रहा है कि देश में लॉकडाउन अब धीरे धीरे खुलने के बाद में तेज़ी पकड़ रहा है मार्केट। और इस समय हालात ये हैं कि देश में जो पूरी हमारी अर्थव्यवस्था है, जो देश की जीडीपी है, उससे भी ज़्यादा पैसा जो है वो stock market की कंपनियों का इस समय मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है, आपको बताते हैं हम, लेकिन इसके पीछे कई सारी चीज़ें हैं छुपी हुई हैं। एक तो ये कि उस समय में जब दूसरी वेव कोरोना की मुल्क में है, इस दूसरी लहर में जो है डेढ़ लाख के आसपास जो है वो लोगों की मौत हो चुकी है सिर्फ एक महीने में, तो उस समय मार्केट इतना ऊपर क्यों जा रहा है, इसकी हम विस्तार से आप चर्चा करेंगे और बताएंगे कि मार्केट में पैसा लगाना इस समय उचित है या नहीं है। तो लेकिन शुरुआत इससे करते हैं कि इस समय मार्केट का, स्टॉक बाजार का क्या हाल है। इस ग्राफ पर नज़र डालिए तो आप देखेंगे कि मार्केट में जनवरी 2020 में Sensex भारत का जो है संवेदनशील सूचकांक जिसे हम बोलते हैं वो चालीस हज़ार सात सौ तेईस था, जो कि अब बढ़ करके बावन हज़ार दो सौ बत्तीस पर पहुंच गया है और इसमें कोई अट्ठाईस फीसदी की बढ़ोतरी जो है वो दिखाई दी है। और इसकी वजह बताई जा रही है कि कंपनियां जो हैं उनमें लोगों का पैसा लगना शुरू हो गया है और काफ़ी पैसा लोग लगा रहे हैं। आम लोग जो घर पर बैठे हुए हैं लॉकडाउन के समय में, वो अब मार्केट में पैसा लगा रहे हैं। और सरकार का ये भी कहना है कि कोई छः करोड़ के आसपास जो है कुल इस समय जो रिटेल हमारे और आपके जैसे जो इन्वेस्टर हैं वो मार्केट में कूदे हैं। पिछले साल में ही कोई एक करोड़ के आस के तकरीबन नए अकाउंट्स जो है, डीमैट अकाउंट्स जो हैं वो खोले गए हैं, ऐसा आरबीआई का कहना है। लेकिन ये आप नीली जो लाइन देख रहे हैं ऊपर, इसके अलावा आप ये नज़र डालिए कि ये लाल वाली लाइन है, ये क्या है। ये लाइन ज़्यादा महत्वपूर्ण है नीली लाइन से, क्योंकि नीली लाइन जो है वो सिर्फ Sensex की है जिसमें तीस कंपनियों के स्टॉक प्राइसेस शामिल हैं। और ये नीचे वाली लाइन है, ये है बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की पाँच सौ कंपनियों की लाइन है। और ये जो ये भी जो है जनवरी 20 में पंद्रह हज़ार छः सौ उनचास से बढ़कर के अब जून में इक्कीस हज़ार तीन सौ चार पहुंच गई है और इसमें छत्तीस फीसदी की बढ़ोतरी जो है वो दिखाई दी है। तो इसका मतलब यह है कि जो बड़ी कंपनियां हैं उनमें उतनी ज़्यादा तेज़ी नहीं आई है जितना कि जो छोटी कंपनियां हैं, मझोली कंपनियां हैं, उनमें तेज़ी आई है। क्योंकि 500 का मतलब यही होता है। कुल अगर देखें तो भारत के stock market में कोई 2600 के आसपास कुल कंपनियां जो हैं वो लिस्टेड हैं और ये उन्हीं का सारा लेखा जोखा है। लेकिन अगर हम इस बात से अगर हम इस बात से बहुत खुश हैं कि हिंदुस्तान का stock market बहुत अच्छा काम कर रहा है और अब लॉकडाउन खुलने वाला है और stock market और ऊपर जाएगा, इसमें पैसा अभी लगा देना चाहिए, तो आप थोड़ा सा संभल जाइए। और संभल इसलिए जाइए क्योंकि अभी तक हिंदुस्तान में बाज़ार पूरी तरह से नहीं खुले हैं। अभी दिल्ली में इंडस्ट्रीज़ जो हैं वो दोबारा खुली हैं, कंस्ट्रक्शन का खुल गया है। अब वो कह रहे हैं कि मॉल्स जो हैं या बाज़ार जो हैं उनको भी अगले हफ्ते से खोला जाएगा। लेकिन तीसरी लहर जो है उसके आने की आशंका भी जो है वो दिखाई जा रही है। और इस तीसरी लहर पर तभी काबू पाया जा सकता है जब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टीका लग जाए कोरोना का, वैक्सीनेशन पूरे मुल्क में हो जाए। और, और डब्ल्यू एच ओ का ये कहना है कि जब तक 70 से पचासी फीसदी के बीच में सभी लोगों को पूरा टीकाकरण यानी कि दोनों डोजेस नहीं मिल जाती तब तक कोरोना का खतरा जो है वो बना रहेगा। जिन जिन मुल्कों में अब ये हो रहा है आप समझ सकते हैं, जैसे अमेरिका में और जैसे इंग्लैंड में, वहाँ पर मार्केट और ही ज़्यादा तेज़ी से ऊपर जा रहा है। एक नज़र डालिए आप, तो सिर्फ हम ये मार्केट उठाते हैं, अमेरिका के जो मार्केट हैं इसको आप देख सकते हैं इसमें, और इससे साफ मालूम है कि जिस समय में हिंदुस्तान में Sensex जो है वो अट्ठाईस फीसदी ऊपर गया था, उस समय अमेरिका में नैस्डैक जो है वो चौरानवे फीसदी ऊपर गया है, तकरीबन पचानवे फीसदी ऊपर गया है इसी दौरान जनवरी 20 से लेकर के, और ये मार्च तक का आंकड़ा है, नए आंकड़े अभी आए नहीं है, लेकिन अभी उससे भी ये ऊपर अब पहुंच रहा है। इसके नैस्डैक में वो कंपनियां हैं जो टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं, जैसे कि गूगल है, जैसे कि फेसबुक है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट है, आईबीएम है, इस तरह की कंपनियां नैस्डैक में होती हैं, टेक्नोलॉजी कंपनियां जो उसमें शामिल होती हैं। बाकी जो इंडस्ट्री जिसमें होती है वो डाउ जोन्स में आती है। इंडस्ट्रियल जो इंडेक्स है उसे आप देख सकते हैं, वो भी छिहत्तर फीसदी ऊपर गई है इस दौरान। यानी कि जो लोगों ने पैसा लगाया जनवरी 20 में, जब अमेरिका में शुरुआत हो रही थी कोरोना की महामारी की, तब से लेके अब तक उनको इतना फ़ायदा हो चुका है। और ऐसा ही Standards and Poor S and P five hundred जिसे हम कहते हैं, जैसे हमने अभी आपको बताया बी एस ई फाइव हंड्रेड, तो स्टैंडर्ड्स एंड पुअर यानी अमेरिका की जो 500 बड़ी कंपनियां हैं उनमें भी अगर आपने पैसा लगाया हो तो आपका फ़ायदा जो है वो छिहत्तर फीसदी के आसपास रहा है। और आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं उनका फ़ायदा जो है वो बहुत ज़्यादा रहा है इस दौरान में, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग घर पर बैठे हुए हैं, उनको टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, उनको इंटरनेट की ज़रूरत है, इंटरनेट पर सारे काम हो रहे हैं। और ये वो कंपनियां हैं जैसे नेटफ्लिक्स है, गूगल है, एप्पल है, इन सारी कंपनियां जो हैं ये नैस्डैक की जो उतार चढ़ाव है उसको दिखाती हैं। तो आप इसको जो है वो बड़े आराम से देख सकते हैं। लेकिन हिंदुस्तान में हालात इतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, और वो इसलिए नहीं हैं कि अगर हम देखें तो इसी हफ्ते आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट पेश की और आरबीआई ने अपनी रिपोर्ट में ये कहा है कि जो कंज्यूमर कॉन्फिडेंस है, जो कि उपभोक्ताओं का एक विश्वास जिसे हम कहते हैं, उसका जो इंडेक्स है वो इस बार दूसरे लॉकडाउन के दौरान पहले लॉकडाउन से भी ज़्यादा है। उस पर आप नज़र डाल सकते हैं। और इंडस्ट्री जो है उसमें बुरे हाल हैं। आप ये देख सकते हैं बिजनेस एक्टिविटी इंडेक्स, और ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो इंडेक्स है और ये मार्च से गिरना शुरू हुआ है, जब ये एक हज़ार एक सौ चार पर थी और बासठ तक ये मई सत्रह तक पहुंच गई थी। और पिछले साल ये अट्ठावन पर थी, जबकि कोरोना के जो केसेस थे वो उरूज पर थे। तो आप समझ सकते हैं कि जो एक्टिविटी है, जो बिजनेस एक्टिविटी है, जिसका लेना देना हालांकि कंपनियों से होता है, लेकिन कंपनियों का स्टॉक जो है, आपको हम अभी बताएंगे कि स्टॉक ऊपर क्यों जा रहा है। कंपनियों में कॉन्फिडेंस कम है, कंपनियों में एक्टिविटी कम है, कंपनियों के जो प्रॉफिट्स हैं वो बढ़ गए हैं, इसलिए ये स्टॉक ऊपर क्यों जा रहा है ये हम आपको बताएंगे। तो ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आंकड़ा है जो आपको बताता है कि किस तरह से बिजनेस एक्टिविटी जो है वो एकदम से नीचे आ गई है। इसके बाद में देखिए आप अगर तो कुछ ऐसे ही आंकड़े जो हैं वो रिजर्व बैंक ने भी दिए हैं और ये इसी हफ्ते की रिपोर्ट है। और इस रिपोर्ट में आप साफ-साफ देख सकते हैं, ये रिपोर्ट थोड़ा सा पुरानी रिपोर्ट है और मतलब बड़ी रिपोर्ट है, तो मैं इसको आपको समझा देता हूँ कि ये रिपोर्ट हमने उठाई है दिसंबर 16 से, और वो इसलिए दिसंबर 16 से उठाई, उठाई है क्योंकि नवंबर में डिमोनेटाइजेशन यानी नोटबंदी हिंदुस्तान में हुई थी, और उसके बाद से ही अगर आप देखें तो करंट सिचुएशन इंडेक्स यानी आज की क्या स्थिति है इसके बारे में जो मार्केट सर्वे है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, वो तब से लेकर के नीचे रहा है। और ये सिर्फ पिछले चुनाव 2019 के चुनाव से पहले पॉजिटिव में गया था और उसके बाद से फिर नीचे जा रहा है। और कोरोना की पहली लहर के दौरान ये बावन नंबर तक पहुंच गया था नेगेटिव। आप समझ सकते हैं सौ से नीचे आप जो भी दिख रहे हैं, सौ वाली जो लाइन है इसके नीचे जो भी है वो नेगेटिव सेंटिमेंट है। और अब ये अड़तालीस दशमलव पाँच पर पहुंच गया है, यानी कि जितनी कंज्यूमर का जो कॉन्फिडेंस था वो इस समय बिल्कुल कम है पिछले साल के कंपैरिजन में भी। ऊपर वाली जो लाइन है वो फ्यूचर एक्सपेक्टेशंस की लाइन है कि आप आगे क्या समझते हैं, आगे क्या होने वाला है और आपके क्या <coughs> उम्मीद है, उसे भी आप देख सकते हैं कि ये भी जो है नोटबंदी के दौरान के बाद नीचे जाना शुरू हुई, उसके बाद में चुनावों से बिल्कुल ठीक पहले ये ऊपर उठी, उसके बाद में भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती, नरेंद्र मोदी दोबारा प्रधानमंत्री बने और तब से ये फिर नीचे जाना शुरू हो गई। और मई 20 में, पिछले साल मई 20 में, तो तेरह महीने पहले ये नेगेटिव में गई सत्तानवे दशमलव नौ पर, और इस साल मई में ही बारह महीने के अंदर, एक साल के अंदर अब ये छियानवे दशमलव चार पर आ गई है, यानी कि पिछले साल से ज़्यादा इसमें गिरावट जो है वो दिखाई दे रही है। तो ये दो तस्वीरें हैं, आप देखें अगर तो ये दो तस्वीरें हैं बाजार की। एक तस्वीर ये है, एक तस्वीर ये है कि मार्केट लगातार ऊपर जा रहा है, Sensex जो है वो बुलंदी पर है, रिकॉर्ड नए रोज़ बनाए जा रहे हैं। और दूसरी तस्वीर ये है, आप देख सकते हैं इसमें कि जो कॉन्फिडेंस है मार्केट में, बाज़ार में, आपको मालूम है आप खुद घर में बैठे हुए हैं, लोगों की नौकरियां चली गई हैं। ये तक कहा जा रहा है कि कोई तैंतीस करोड़ लोग, तैंतीस करोड़ लोग पिछली जनवरी यानी 2020 की जनवरी से लेकर अब तक वो मिडिल क्लास से हट करके पॉवर्टी में चले गए हैं, गरीब की रेखा जो है वहाँ तक पहुँच गए हैं, यानी कि मिडिल क्लास हिंदुस्तान का जो है वो सिकुड़ सिकुड़ गया है और लोगों के हाथ में पैसा कम है, इसलिए वो खर्च कम कर रहे हैं, डिमांड कम है, और अगर डिमांड कम है तो कंपनियों का माल जो है वो बिकना मुश्किल है और उसकी वजह से आप ये समस्याएं जो है देख रहे हैं। लेकिन अब मज़े की बात यह है कि मार्केट ऊपर क्यों जा रहा है, हम आपको बताते हैं मार्केट ऊपर क्यों जा रहा है और इसके पीछे क्या राज है। तो अगली अगर, अगर ये चार्ट देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि मार्केट इसलिए ऊपर जा रहा है। ये जो है ये भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का आंकड़ा है। एक मिनट रुकिए, मैं इसको आपको तफसील से समझाता हूँ। ये सेबी सेबी एनएसडीएल यानी जहाँ पर ये रिसर्च होती है और जहाँ पर ख़रीद फरोख्त होती है स्टॉक बाज़ार में, ये उसकी रिसर्च है। और इस रिसर्च में ये और ये बिजनेस स्टैंडर्ड जो अखबार है उनके रिसर्च ने ये बनाया है चार्ट, और इसमें आप देख सकते हैं कि सच्चाई वास्तव में क्या है। तो ये नीली रेखा है, ये रेखा हमको बताती है कि जो फाइनेंस फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है, यानी कि जो विदेशी इन्वेस्टर हैं, निवेशक हैं हिंदुस्तान के स्टॉक बाज़ार में, वो कितना पैसा लगा रहे हैं। और दूसरी जो रेखा है वो डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, जैसे कि बैंक हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड्स हैं, जैसे कि एलआईसी है, ये कितना पैसा मार्केट की कंपनियों में लगा रहे हैं। तो इसे अगर आप देखें तो आप ये पाएंगे कि इस समय हिंदुस्तान में पिछले महीने मई में एक लाख बत्तीस हजार करोड़, एक लाख तैंतीस हजार करोड़ तकरीबन पैसा जो देसी इन्वेस्टर हैं, जो देसी निवेशक हैं, उन्होंने मार्केट से निकाला। लेकिन जो विदेशी निवेशक हैं या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, उन्होंने ढाई लाख करोड़, दो लाख पचास हज़ार पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपया भारत के स्टॉक बाजार, बाजार में लगाया है। और ये पहली बार ऐसा हुआ है हिंदुस्तान के इतिहास में कि इतनी बड़ी संख्या में जो देशी निवेशक हैं वो पैसा निकाल रहे हैं और विदेशी निवेशक जो हैं वो पैसा लगा रहे हैं। और इसका कारण यही है कि अमेरिका के बाद में, यूके के बाद में हिंदुस्तान में जो stock market है वो बहुत ज़्यादा हुआ है। और ये जो पैसा है जिसे हम कह रहे हैं, इसे हम हॉट मनी कहते हैं। उन्होंने पैसा लगाया दो तीन साल के लिए और उन्होंने फिर पैसा वहाँ से निकाल लिया मार्केट से। और जो देशी हमारे निवेशक हैं वो ज़्यादा समय के लिए पैसा लगाते हैं। और ये एफडीआई नहीं है जिसे हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कहते हैं, जो कि कंपनियां नई बनाई जाती हैं उसमें लगता है, ये वो नहीं है। ये इंस्टीट्यूशनल यानी कि पोर्टफोलियो मनी है, जो कि सिर्फ इसलिए लगाया जा रहा है, जैसे कि हमने पिछले साल में देखा कि भारत की सबसे बड़ी जो कंपनी है रिलायंस, उसमें बाहर की कंपनियों ने तमाम पैसा लगाया, कोई 10 बिलियन डॉलर के आसपास, और जो कि कोई सत्तर बहत्तर हज़ार करोड़ के आसपास बैठता है, वो पिछले साल उन कंपनियों ने भारत में लगाया और जो स्टॉक है वो रिलायंस का खरीद लिया।
ऐसे ही तमाम जो अब विदेशी पोर्टफोलियोज हैं वो हिंदुस्तान की कंपनियों को खरीद रहे हैं। इसका सीधा सीधा अर्थ ये है और इसलिए हिंदुस्तान का जो बाज़ार है, स्टॉक बाज़ार है, वो लगातार ऊपर जा रहा है, नए रिकॉर्ड बना रहा है। अब देखना यह है कि इस समय स्थिति क्या है। इस समय स्थिति क्या है, इस साल के लिए जो 21-22 का जो हमारा फाइनेंशियल ईयर जिसे हम बोलते हैं, उसके लिए ये कहा जा रहा था कि हिंदुस्तान जो है वो 10% से ज़्यादा ग्रोथ दिखाएगा। लेकिन अब दूसरी लहर आने के बाद में सभी बैंक्स, चाहे वो विदेशी बैंक हो चाहे हिंदुस्तान के बैंक हो, वो लगातार ये कह रहे हैं कि हम इतना पैसा नहीं बना पाएंगे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने तो कहा है कि इस साल की जो ग्रोथ है वो डबल डिजिट में नहीं होगी। आरबीआई ने भी माना है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का कहना है कि साढ़े नौ फीसदी होगी, स्टेट बैंक का कहना है कि कोई साढ़े सात फीसदी के आसपास होगी। और अभी पूरा पूरी समस्या जो है वो ख़त्म नहीं हुई है क्योंकि अभी लॉकडाउन पूरा उठा नहीं है। तो लॉकडाउन आपका लगा तो अभी लगेगा, फिर लॉकडाउन जब उठे उठेगा उसके बाद भी ऊपर जाने में समय लगेगा। तो एक बार नीचे गया आपका ग्राफ जो है बिजनेस का और ऊपर जाने में समय लगेगा, तो वो जो एवरेज उसका निकालेंगे तो उससे बहुत साफ ये हो जाएगा कि हिंदुस्तान की स्थिति जो है, जो जीडीपी जो है वो पिछले साल जितनी बुरी नहीं होगी लेकिन बहुत अच्छी भी नहीं होगी। ये साफ साफ दिखाई दे रहा है। अभी तक किसी ने ये नहीं कहा है कि हम निगेटिव ग्रोथ में जा सकते हैं, क्योंकि पिछले साल इतनी निगेटिव ग्रोथ हुई सात साढ़े सात दशमलव के आसपास, तो उससे ख़राब नहीं होगी और उसके हिसाब से हम थोड़ा सा पॉजिटिव ग्रोथ में जाएंगे, लेकिन इतना नहीं जा सकते। और उस समय हमें ये देखना पड़ेगा कि जो रिटर्न जो है कंपनियों का वो कितना होगा, और रिटर्न कंपनियों का अच्छा नहीं होगा तो विदेशी निवेशक जो है वो अपना पैसा निकाल लेंगे। और ये सबसे ज़्यादा चिंता की बात आपके लिए भी है। अगर आपका पैसा लगा हुआ है, अगर आप उन लोगों में हैं जो घर पर बैठे हुए हैं और मार्केट में रोज़ पैसा लगा कर सोचते हैं इतना पैसा हमारा बन जाएगा और इतना होगा क्योंकि मार्केट जो है तेज़ी से ऊपर जा रहा है, आपको ये ख्याल में रखना है कि ये जो पैसा है ये हॉट मनी है, ये कभी भी वापस जा सकता है। और हालांकि फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री का ये कहना है कि हिंदुस्तान के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, लेकिन ऐसा नहीं लग रहा है कि हिंदुस्तान के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, क्योंकि ज़्यादातर कंपनियों का जो रेवेन्यू है, क्योंकि डिमांड नहीं है, उनका रेवेन्यू जो है वो उतनी तेज़ी से नहीं बढ़ रहा है। प्रॉफिट्स बढ़े हैं कंपनियों के, इसमें दो राय नहीं है, प्रॉफिट्स बहुत अच्छे हुए हैं। अगर आप निकाल के देखें कोई हज़ार कंपनियों को जो टॉप कंपनियां हैं तो उनके प्रॉफिट जो हैं वो बहुत बेहतर हुए हैं पिछले साल से। और वो इसलिए हुए हैं क्योंकि पिछले साल जो उन्होंने अपने बजट में कटौती की थी, लोगों को निकाला था, जो ऑफिसेस थे वो छोड़ दिए थे, रेंट कम हुआ था, आपका सैलरी बिल कम बिल कम हुआ था, इसलिए आपके प्रॉफिट्स बढ़ गए हैं।
लेकिन आने वाले दिनों में क्या यही चलेगा, ये बिल्कुल कहना किसी के बस की इस समय बात नहीं है। लेकिन आपको ये चेतावनी है कि सावधान रहें इस मार्केट से। ये मार्केट जो है वो एक बुलबुले की तरह इस समय हो रहा है, क्योंकि इसमें बाहर का पैसा लगातार लग रहा है। सावधान रहें और अपना पैसा जो है उसकी देखभाल आप खुद करें और साथ ही अगर मार्केट में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो किसी जानकार से बात करके तभी मार्केट में इन्वेस्ट करें, क्योंकि ये वो मार्केट है जो इस समय पैसा लगाने के लिए बहुत हॉट मार्केट हो गया है। आज इतना ही, हम चर्चा ये जारी रखेंगे, आपको बताते रहेंगे कि किस तरह से देश की अर्थव्यवस्था जो है उसके ऊपर कोरोना की दूसरी लहर की मार पड़ रही है। आज इतना ही, नमस्कार।